The ultimate 4K gaming monitor. भाई बिल्कुल सही पढ़ लिया तुमने टाइटल में। ये अल्टीमेट क्यों है? क्योंकि ये 4K है विद 144 Hz, उसके बाद 32 inches देख रहे हो, फ्रेम भी इतना वाइड बनाना पड़ा आज इसको फ्रेम में लाने के लिए। और जब ये 4K है, 144 Hz है, 32 inches है, तो डेफिनेटली प्राइस भी अल्टीमेट होगा। ये हमारा 80,000 अप्रॉक्स का Gaming Monitor है। और ये इतना महँगा क्यों है, अल्टीमेट क्यों है? क्योंकि ये ऑल इन वन मॉनिटर है। आपको gaming के लिए चाहिए हो, आपको कंटेंट क्रिएशन के लिए चाहिए हो, आपको console के लिए चाहिए हो, मतलब हर चीज, मतलब आपको कोई दिक्कत नहीं होने वाली। अब क्या कुछ है इसके अंदर, ये अपने प्राइस को जस्टिफाई करता है या नहीं, वो सारा इस वीडियो में जान लेते हैं। डब्बा खुला खुला है, आपको बी रोल में अनबॉक्सिंग दिखाता हूँ। तो यहाँ पे कुछ ऐसा बॉक्स मिल जाएगा हमारे को, भारी भरकम बहुत बड़ा। इसके अंदर से निकल जाएगी एक पावर कॉर्ड, एक type A to type B cable, एक और type A to type B cable, और यहाँ पे टोटल तीन type A to type B cable है इसके अंदर। इसका क्या काम है इसको मैं अभी आगे बताता हूँ आपको। एक type C to type C cable मिल जाएगी आपको, एक DP केबल मिल जाती है, एक HDMI केबल आपको मिल जाएगी यहाँ पे, और एक माउस बंजी और पीछे के स्क्रूज मिल जाएंगे, और थोड़े बहुत पेपर वर्क मिल जाते हैं यहाँ पे। ये हमारा बेस का स्टैंड मिल गया। बेस के स्टैंड की क्वालिटी बहुत जबरदस्त है, नीचे से मेटल है और ऊपर से प्लास्टिक कवर्ड है ये। और ये हमारा मॉनिटर का मिडिल पोर्शन आ गया जिसपे मॉनिटर सेटअप होगा। एंड फाइनली ये निकल जाता है हमारा मॉनिटर। और मॉनिटर सेटअप करना इतना मुश्किल नहीं है, पीछे आपको स्टैंड लगाना है और जो आपको स्क्रूज मिलेंगे वो लगा के आपको यहाँ पे कस देना है, और जो नीचे वाला स्टैंड है उसको यहाँ से आपको इस तरीके से टाइट कर देना है। अब ये रहा हमारा Gaming Monitor. अब मैं आपको उसके आउटर्स के बारे में बताता हूँ। तो भाई तगड़ी बिल्ड के साथ आता है, वैसे तो पूरी प्रॉपर प्लास्टिक बिल्ड है पीछे से, बट जो प्लास्टिक की क्वालिटी है भाई एक तरफा। बेस का स्टैंड भी है, वही हमारा मेटालिक स्टैंड होता है जिसके ऊपर प्लास्टिक की कवरिंग होती है, क्वालिटी इसकी बहुत अच्छी है। एंड जो स्टैंड का मिडल पार्ट है वो भी यहाँ पे बहुत सही है। तो जो हमारा मॉनिटर है वो भाई काफी स्टडी है, कोई वॉबलिंग वगैरह का कोई इशू नहीं है। मतलब एक जगह रखा होता ना, और भाई इतना भारी है मॉनिटर ये, ये उठाने के लिए भी मतलब आपको लगेगा कि एक तगड़ी आइटम आपने उठा रखी है। एंड बात आती है एडजस्टमेंट की, तो tilt adjustment, height adjustment and swivel adjustment तीनों आपको इसके अंदर मिल जाती है। And 100 by 100 VESA mount compatible भी है। पीछे जहां पे हमारा स्टैंड लगा हुआ है इसको रिमूव करके हम वीजा माउंट भी लगा सकते हैं। एंड डिजाइन की बात चली रही है, पीछे आपको एक मिस्टिक लाइट मिल जाएगी इसकी, जिसको आप कस्टमाइज कर सकते हो। इसके सॉफ्टवेयर में जाके काफी सारे इफेक्ट्स मिलते हैं। और ये लाइट मैं कहूंगा भाई एक तरीके से बस डाल तो दी है पर कुछ काम की मेरे को नहीं लगी, क्योंकि ये पीछे आ जाती है। हमारा सेटअप अगर दीवार के साथ रखा है तो पीछे से एक छोटी सी वाइब आपको देती है कि हाँ पीछे लाइट है, वो भी अगर आपकी दीवार एक ब्राइट कलर की है, डार्क कलर की दीवार होगी तो वो भी नहीं दिखती। तो ये तो पर्सनल प्रेफरेंस है, मेरे को कोई काम की लगी नहीं। और जब बिल्ड आउटर्स की बात चल रही है तो पोर्ट्स एंड बटन्स के बारे में बताता हूँ। तीन बटन्स मिलते हैं, एक राइट साइड में ऑन ऑफ बटन, एक लेफ्ट साइड में हॉट की बटन है जो इसके ऐप के थ्रू हम कस्टमाइज कर सकते हैं, वो भी आगे बताता हूँ आपको। एंड यहाँ पे राइट साइड में निपल जॉयस्टिक आपको मिल जाएगी जो काफी अच्छी रहती है ओएसडी को कंट्रोल करने में, बट ओएसडी की ऐसी कोई टेंशन नहीं है, आपको एप्लीकेशन वाले पार्ट में पता चलेगा। बात आती है पोर्ट्स की, तो यहाँ पे आपको पावर इनपुट पोर्ट मिल जाएगा, टाइप बी का पोर्ट मिल जाता है, HDMI 2.1 का port, then type B port, then एक और HDMI 2.1 का पोर्ट, एक और टाइप बी का पोर्ट, एक यहाँ पे डिस्प्ले पोर्ट 1.4A मिल जाएगा, then यहाँ पे टाइप सी पोर्ट मिल जाता है जो डिस्प्ले पोर्ट ऑल्टरनेटिव है, यानी कि USB सी पोर्ट से भी आप आउटपुट ले सकते हो। और छह आपको USB टाइप ए वाले पोर्ट मिल जाएंगे, चार इस तरफ मिल जाएंगे और दो इस तरफ मिल जाते हैं। और हेडफोन माइक जैक के सेपरेट पोर्ट्स भी आपको इस मॉनिटर में मिल जाते हैं। USB टाइप बी वाले पीसी कनेक्शन में काम आते हैं, और USB 2.0 पोर्ट्स में कीबोर्ड माउस लगाओ जो मर्जी, बढ़िया चीज है। और जो इसके डिस्प्ले आउटपुट पोर्ट्स हैं HDMI हो, DP हो या चाहे हमारा टाइप सी हो, तीनों के तीनों 4K 144Hz support करते हैं। तो फुल फ्लेजेड मॉनिटर है, ऐसा नहीं है कि आपको मतलब कहीं पे कॉम्प्रोमाइज करना पड़ेगा। एंड यस, इतना महंगा आप मॉनिटर लेने वाले हो तो सबसे पहले आप डिस्प्ले के बारे में फोकस करोगे कि क्या है, मतलब इसकी डिस्प्ले में ऐसा क्या है। इसके अंदर आपको 32 इंचेस की अल्ट्रा एचडी यानी कि 4K IPS display मिलती है, जिसका रेजोल्यूशन 3840 बाई 2160 है। और ये हमारी Quantum Dot डिस्प्ले है। Quantum Dot का मतलब क्या होता है, एक लेयर होती है आपके पैनल और बैकलिट के बीच में, जिसकी वजह से जो कलर्स हैं और जो ब्राइटनेस है वो बहुत उभर के दिखाई देती है आपको। 144 Hz का रिफ्रेश रेट है, 1 मिली सेकंड रिस्पॉन्स टाइम है, 99% Adobe RGB, 97% DCI-P3, 600 nits की पीक ब्राइटनेस आपको मिलेगी। पीक मतलब HDR mode पे, वैसे पीक आपको 400 निट्स मिलती है। 1000:1 कॉन्ट्रास्ट रेशियो, वीजा सर्टिफाइड भी है, डिस्प्ले HDR 600 certified भी है एंड G-Sync कंपैटिबल भी है। तो भाई डिस्प्ले में कोई दिक्कत नहीं है, कलर्स ले लो, रिफ्रेश रेट ले लो, रिस्पॉन्स टाइम ले लो, आपको मल्टीमीडिया, gaming, इसके कलर्स हैं भाई बहुत तगड़े हैं, ब्राइटनेस बहुत बढ़िया है, एकदम पंची कॉन्ट्रास्ट इसी इमेज आपको मिलती है। एंड ओवरऑल 32 inches का मॉनिटर है तो भाई मजा आ जाता है इसके ऊपर कंटेंट देखने में, फिर चाहे gaming हो फिर चाहे मल्टीमीडिया हो, everything looks so big. I mean screen size is big ना। <laughs> तो जो एग्जैक्ट एक्सपीरियंस है वो मैं आपको भी आगे बताता हूँ। इसके की फीचर्स के बारे में बात कर लेते हैं। मतलब ये महंगा है तो इसके अंदर भाई कुछ तो ऐसा स्पेशल होगा ना अपार्ट फ्रॉम डिस्प्ले। इसके अंदर आपको msi की KVM 3.0 टेक्नोलॉजी मिल जाती है। KVM 3.0 क्या होता है, आपका कीबोर्ड माउस आपके मॉनिटर से कनेक्टेड होगा थ्रू USB। तो जिस भी डिवाइस के साथ आप मॉनिटर कनेक्ट करते हो आपका कीबोर्ड माउस उसके साथ वर्क करेगा। और जैसे इसके अंदर तीन HDMI पोर्ट है तो आपने एक लैपटॉप एक पीसी या दो लैपटॉप एक पीसी जैसे भी आपने कनेक्ट किया तो एक ही पेयर ऑफ कीबोर्ड माउस आपका सारे डिवाइस के साथ काम करता है। वो बहुत सही चीज लगी मेरे को। और इसके अंदर स्मार्ट ब्राइटनेस 2.0 मिलती है, सामने यहाँ पे लाइट सेंसर मिल जाता है, तो जैसी आपकी कंडीशंस होंगी उसके अकॉर्डिंग इसकी ब्राइटनेस मैनेज हो जाती है। ये gaming मॉनिटर्स में काफी कम देखने को मिलता है, जो कि इसके अंदर है, प्रीमियम फीचर है। और आप इसको ऑन कर सकते हो उसके ओएसडी कंट्रोल से ऐप में से, वो भी आपको आगे बताता हूँ। और इसके अंदर डेडिकेटेड console मोड मिल जाएगा, क्योंकि HDMI 2.1 के साथ आता है, तो 4K 120Hz तक आप ले सकते हो, यानी कि PS5 या xbox Series X आपके पास है तो ये मॉनिटर भाई तगड़ा ऑप्शन हो सकता है उसके लिए। तो जिस गेम में सपोर्ट होगा 120 हर्ट्ज का वो चलेगा और मॉनिटर का फुल आउटपुट आप उठा सकते हो। एंड यहाँ पे हमारे को साउंड ट्यून का भी ऑप्शन मिलता है। साउंड ट्यून का क्या सीन है, ये जो मॉनिटर है हमारा इनबिल्ट माइक्रोफोन के साथ आता है। तो जैसे आप डेस्कटॉप पे यूज करते हो तो आपको मान लो हेडफोन नहीं लगाना या डेडिकेटेड माइक नहीं यूज करना कोई मीटिंग्स वगैरह के लिए, तो डेडिकेटेड माइक आपको इसके अंदर मिलेगा। अगर आप साउंड ट्यून ऑन कर देते हो तो बैकग्राउंड नॉइज बिल्कुल खत्म कर देता है, एकदम क्लियर साउंड आती है। मैं एक बार आपको सैंपल सुनवाता हूँ साउंड ट्यून ऑफ और साउंड ट्यून ऑन दोनों पे, तो हेडफोन लगा के सुन लेना।
और ये जो आवाज़ सुन रहे हो ये साउंड ट्यून ऑफ पे रिकॉर्ड हो रही है और ये मॉनिटर का माइक है, कुछ ऐसी आवाज़ है। हमारे यहाँ पे फैन चल रहा है इस टाइम पे, एसी चल रहा है और एम्बिएंट नॉइज कुछ इतनी है। तो ऐसी कुछ साउंड क्वालिटी है साउंड ट्यून ऑफ करके। और अभी जो आवाज़ सुन रहे हो वो साउंड ट्यून ऑन करके है, कुछ ऐसी क्वालिटी देखो, पता नहीं कितना चेंज आया होगा। और एम्बिएंट नॉइज अभी भी सेम फैन चल रहा है, सब कुछ है। मैं एक मिनट चुप हो जाता हूँ। तो इसने यहाँ पे मैं देख पा रहा हूँ ऑडेसिटी में भाई बिल्कुल कैंसिल आउट कर दिया। हेडफोन लगा के सुनना तो ज्यादा अंदाजा होगा।
Then coming on to the best part, gaming OSD application. Monitor में सबसे बेकार चीज लगती है मुझे ओएसडी कंट्रोल्स बटन दबा के यूज करने में, और वो ढंग से हमारे से मैनेज नहीं होता। तो इसके अंदर एप्लीकेशन सपोर्ट है, ओएसडी आप इसका इंस्टॉल करो पीसी पे और पीछे टाइप बी पोर्ट के थ्रू पीसी से अपना मॉनिटर कनेक्ट कर दोगे USB के साथ, तो उस एप्लीकेशन के थ्रू सारे ओएसडी कंट्रोल्स आप सेट कर सकते हो। क्या क्या है एप्लीकेशन में, आओ दिखाता हूं आपको। तो जब आप इसका सॉफ्टवेयर डाउनलोड करोगे तो कुछ ऐसा सॉफ्टवेयर मिलेगा, इसका लिंक दे दूंगा मैं डिस्क्रिप्शन में आपको, इनकी ऑफिशियल वेबसाइट से मिल जाएगा। तो लेफ्ट साइड में सारे यहाँ पे मोड्स मिल जाएंगे आपको, जिस टाइप का आपको मोड रखना है, racing, movie, office, RGB, sRGB, जैसे भी करके जिस टाइप का आपका यूसेज होगा आप चेंज कर सकते हो। देन उस मोड के अंदर यहाँ पे आपको डिफरेंट फीचर्स मिल जाएंगे, for example ambient RGB light, sound tune का ऑप्शन मिलता है, क्रॉस हेयर वगैरह आप चेंज कर सकते हो। KVM मैं आपको बता रहा था, तो यहाँ पे तीन अपस्ट्रीम रखी है और टाइप सी के थ्रू भी है, तो जिस भी डिवाइस से आपका कनेक्टेड होगा आप KVM यहाँ से चेंज कर सकते हो, तो आपका कीबोर्ड माउस उसी डिवाइस से चलेगा। और यहाँ पे ऑप्टिक स्कोप मिल जाता है, इसको ऑन करने से आपको एक्स्ट्रा एनलार्जमेंट मिल जाएगी स्क्रीन पे। ये एक तरीके से चीटिंग टाइप का होगा अगर आप ई स्पोर्ट्स वगैरह खेलते हो। और उसके बाद थोड़ा नीचे आएंगे तो मॉनिटर में यहाँ पे डिफरेंट मोड्स आपको मिल जाएंगे जो आप टर्न ऑन ऑफ कर सकते हो। HDMI 2.1 यहाँ पे आपको मिलता है, तो यहाँ पे आपको console मोड और पीसी मोड दोनों अलग अलग रखे हैं। 4K 120 for Xbox Series X and PlayStation 5। यहाँ पे ब्राइटनेस, कंट्रास्ट, शार्पनेस, ये सब चीज आ गई इमेज के लिए, ये चेंज कर सकते हो। पिक्चर इन पिक्चर का मोड आपको मिलता है, यहाँ पे अगर आपने दो डिवाइसेस कनेक्ट कर रखे हैं मॉनिटर से, तो पीआईपी मोड में आप क्या कर सकते हो कि दूसरा HDMI आपकी स्क्रीन पे आ जाएगा और एक यानी कि दो सोर्स एक साथ आपकी स्क्रीन पे चल सकते हैं। ये काफी सही चीज है। देन यहाँ पे रिफ्रेश रेट ऑन ऑफ करना स्क्रीन पे दिखाने के लिए, अलार्म क्लॉक यहाँ पे मिल जाती है। और ऊपर यहाँ पे रे ट्रेसिंग का सेपरेट टैब बना रखा है इन्होंने, तो रे ट्रेसिंग वाले अगर आप गेम खेलोगे उसके लिए थोड़े सेपरेट यहाँ पे इन्होंने कलर्स वगैरह सेटअप किए हैं जो कि काफी पंची से लगते हैं और मजा आता है मतलब देखने में। यहाँ पे जॉयस्टिक का आ जाएगा कि आप जॉयस्टिक प्लग इन कर सकते हो मॉनिटर के साथ और वो KVM के थ्रू सारे सिस्टम से आप चला सकते हो। देन यहाँ पे टूल्स मिल जाएंगे, माउस की speed, pointer, keyboard, power setting, भाई दुनिया भर के ऑप्शन है। स्प्लिट विंडोज आपको यहाँ पे मिल जाता है, ये तो वही है विंडोज के अंदर भी मिलता है नॉर्मली, ये तो एक्स्ट्रा इन्होंने दे दिया है। मैक्रो कीज आपको मिल जाएंगी, जो लेफ्ट साइड का बटन मैंने आपको दिखाया था ना, उस बटन से इंस्टेंटली आपको क्या चाहिए वो आप यहाँ पे टर्न ऑन ऑफ कर सकते हो अपने हिसाब से। एंड यहाँ पे ऊपर हमारा मिस्टिक लाइट का ऑप्शन है, यहाँ पे आपको डिफरेंट डिफरेंट जो लाइट ऑप्शन है वो सब आप यहाँ पे चेंज कर सकते हो। और यहाँ पे ऊपर सेटिंग्स आइकॉन है, उसके अंदर कुछ ऐसी सेटिंग्स आपको मिल जाएंगी, सिस्टम, हॉट की एंड नेविगेशन, जो आपको अगर अपने हिसाब से कस्टमाइज करनी हो। तो जितने भी ओएसडी वाली सेटिंग्स हैं वो सारी सेटिंग्स आपको इस सॉफ्टवेयर में मिल जाती है, जिससे आपको बार बार वो नीचे बटन नहीं दबाने पड़ेंगे, यहीं से आप सारा काम कर सकते हो। तो भाई ये तो मॉनिटर की फुल टेक्निकल बातचीत होगी। अब सीधा का सीधा एक्सपीरियंस बताता हूं। मैं पंद्रह दिन से इसको यूज कर रहा हूं in editing, in gaming, console gaming, PC gaming, e sports, सब। क्या ही एक्सपीरियंस मिला भाई। एक तो बत्तीस इंच का मॉनिटर है, तो console gaming भाई इतना मजा आता है ना, मतलब आप दूर बैठ के भी गेम खेल रहे हो तो अच्छा खासा स्क्रीन साइज आपको मिलता है। एंड भाई कलर्स हो, और अगर आपको 120 हर्ट्ज वाले भी गेम खेलने हैं console के थ्रू, तो हर चीज में मतलब कोई दिक्कत नहीं है। और बात आती है पीसी पे ई स्पोर्ट्स टाइटल की, 4K 144 hertz के साथ gaming की है मैंने। 4K 144 hertz के लिए डेफिनेटली आपके पास पावरफुल जीपीयू होना चाहिए। तो मैंने 3080 पीसी बिल्ड के साथ gaming करके देखी थी, मजा आ गया भाई। 4K में gaming करके लगता है, मतलब पहले 1080 लगता था बढ़िया है, और 1080 के बाद 2K पे जब आता है तो लगता है यार भाई तगड़ी क्वालिटी है, क्योंकि मैं 2K use कर रहा हूँ ना, LG अल्ट्रा के रिव्यू है उसका चैनल पे, वो भी देख लेना भाई। जब लेकिन 4K चलाया, ओ हो हो, ऐसा मतलब दिमाग खराब हो गया कि क्या है ये, क्योंकि आप रेजोल्यूशन देखो ना कि कहाँ 1080 कहाँ 4K। एंड बात आती है मल्टीमीडिया की, तो कलर्स वलर्स आपको बहुत सही मिल जाएंगे। और एडिटिंग की मैं बात कर रहा था, तो अगर आपको कलर एक्यूरेसी वाले काम करने हैं, आप फोटोशॉप चलाते हो, लाइटरूम चलाते हो, या फिर प्रीमियर प्रो में आपको एडिटिंग वगैरह करनी है और कलर्स पे काम करते हो, तो ये मॉनिटर आपके लिए बढ़िया चॉइस हो सकता है, क्योंकि वीजा सर्टिफाइड है और Quantum Dot डिस्प्ले है, क्योंकि उसकी वजह से जो कलर्स है वो काफी एक्यूरेट और काफी बढ़िया दिखाई देते हैं। तो बस ये था इसका पूरा रिव्यू। और ड्रॉबैक की अगर आपको बात बताऊं तो कोई स्पीकर नहीं है इस मॉनिटर के अंदर, जो मैं एक्सपेक्ट कर रहा था, क्योंकि console वालों के लिए भी इन्होंने मतलब बोला है, तो एक स्पीकर देने चाहिए थे अच्छे खासे दो ढाई वॉट के या तीन वॉट के, जिससे हमारे को सेपरेट स्पीकर्स ना लगाने पड़ते। एंड एक दूसरा ड्रॉबैक मैं आपको बताऊं, ड्रॉबैक कह लो या मुझे समझ नहीं आया, ये मॉनिटर जैसे आप यूज नहीं करते, जैसे स्लीप मोड में चला जाता है, उसके बाद ये ऑन होने में बहुत टाइम लगाता है। तो पीसी बैकग्राउंड में ऑन हो जाता है, पर मॉनिटर के ऊपर डिस्प्ले आने में काफी टाइम लगता है। अब ये चीज पता नहीं कोई ग्लिच है, कोई सॉफ्टवेयर के थ्रू अगर होना होता, मेरे को इसके ऐप में भी कोई ऑप्शन मिला ना ही इसके ओएसडी में मिला, ये मैं कह नहीं सकता। तो मेरे को ये दो ड्रॉबैक्स लगे इसके अंदर। बाकी उसके अलावा मॉनिटर बहुत तगड़ा है और महंगा है। यहाँ पे मैं कोई रिकमेंडेशन के बारे में बात नहीं करूंगा, क्योंकि ये मॉनिटर बहुत लिमिटेड टाइप की ऑडियंस के लिए है, जिनके पास भाई अंधा बजट है, जिनको gaming, एडिटिंग और उसके बाद जो पीसी के लिए तगड़ा मॉनिटर चाहिए, तो फिर वो ऑब्वियसली वो बजट नहीं देखेंगे जिनके पास पैसे हैं। तो अगर बजट है तो 80 टू 85,000 इसका प्राइस है, लिंक मैं दे दूंगा डिस्क्रिप्शन में, वहां से आप बाय कर सकते हो। दिक्कत आपको कोई आएगी नहीं मॉनिटर यूज करने में। एंड बस आज की वीडियो के लिए इतना ही था। आपको कैसा लगा मॉनिटर आप कमेंट सेक्शन में बताओगे। बाकी लाइक शेयर सब्सक्राइब, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय।